गुंजन चिडिया दुनिया का सबसे छोटा पक्ष्ची है, इसको हैमिंग बर्ड कहके भी बुलाया जाता है पूरी दुनिया में गुंजन चिडिया की 325 से भी जादा परजातियां पाई जाती है गुंजन चिडिया के पैर बहुती कमजोर होते हैं ये ज़्यादा चल फिर नहीं सकती गुंजन चिडिया मधु मख़्ी से थोड़ी सी बड़ी होती है गुंजन चिडिया के अंडे चेली बीन से भी छोटे होते हैं गुंजन चिडिया को खुस्पू या बदगू महसूस नहीं होती, क्योंकि इनमे सेंसर स्मेल नहीं होता गुंजन चिडिया पेड़ों का रस, फूलों का रस और छोटे मोटे कीड़े खाती है गुंजन चिडिया आम तोर पर दक्षिन अमरीका में पाए जाते है गुंजन चिडिया इकलोता ऐसा पक्षी है जो उल्टा भी उड़ सकता है गुंजन चिडिया के कुछ परजातिया ऐसी होती है जिनकी चौँच उनके सरीर से भी बड़ी होती है इनके घोसले बेहदी छोटे होते हैं इनका आकार एक अखरोड से भी छोटा होता है उड़ान के दोरान ये पक्षी अपने पंखों को इतनी तेजी से फड़ पड़ाते हैं कि इनको आप नंगी आँखों से नहीं देख पाओगे इन पक्षियों को हर 10-15 मिन्ट में भोजन की जरूरत होती है अगर इनको भोजन ना मिले तो ये मर सकते हैं ये पक्षी दिन भर में करीब 1000 फूलों का रस पी लेते हैं इन पक्षियों की याद दास बहुती तेज होती है ये जिस फूलों पर एक बार चली जाती हैं उसे कभी नहीं बूलती इन पक्सियों के पैर बहुती कमजोर होते हैं, इसलिए ये ज़्यादा चल नहीं पाती, परन्तु अपने पैरों से ये पेड़ की टेहनियों को कसकर पकड़ कर खड़े-खड़े सो जाती हैं कुछ गुझन पक्सि की परजादियां पेड़ पर उन्ठा रटक कर भी सोती हैं, गुझन पक्सि भीत मिताने की आवाज निकालते हैं, भले ये पक्सि छोटा सा हो परन्तु इसकी आँखों की रोजनी इनसानों की आँखों से भी तेज होती हैं